आज राज किचन रैस्पी बनाएंगे गाजर, मटर, मटर और गाजर की इसी टेस्टी, स्वाधिष्ट, मसालेदार सब्जी और रैस्पी कि इसको खाने के बाद आप उंगलियां चाट पे ने जाएंगे अगर राज किचन रैस्पी के स्टाइल में बनाएंगे तो यहाँ प तादी तादी और फ्रेश मटर आजी हैं मार्केट में तो वही ले अब सबसे बेला काम क्या करते हम यह जो गाजर है इससे डाल वेते हैं यहां पानी में अब सबसे पहले देखिए हम ने देखिए इसको दुया था एकबार इसको तरीके से रगढ कर हम दू लेंगे एक लेंन अप पानी अच्छे से और अब इसे काच नगे इसके पहले छोटे-छोटे पीस करने आप याप इस फिर इस तरीके से यह पीस करने हैं आपको इस तरीके से मोटे बड़े भी कर सकते हैं मैं इनको तीन तरीके से काटूँगा पहले तो इस तरीके से काटेंगे हम एक तरीका यह है कि यह जो पत्मी वाली आगे से काट देते हैं और इसको यहां से इस तरीके से काटेंगे मैंने आपको 3 तरीकळे बोलें न और 1 तरीका है ये इस तरीके से सारी गाजर कटकी हैं पानी लेके बहम लगा। और यहां पर हम एक यह लेते हैं तोकरी बोलते हैं तोकरी में डाल देते हैं मतर और इसको भी हम दो लेते हैं तो यहाँ पर गाजर भी हमारी तयार हो गई है मतलवी तयार हो गई अब को रखते हैं साइड में और बताता हूँ हम लाका आपको मैं कि क्या-क्या सामगरी हम इसके अंदर डालने वाले हैं इतनी सारी सामगरी ची हमें काचर मटर बनाने के लिए टीस्टी मसालेदार उंगलियां चाटने वाली ये इतनी सामगरी ची है तो दीखिए अब मैं आपको बता देता हूँ यहां पर हरा दनिया 50 गराम टमाटर का पेस्ट तीन मीडियम साइज के टमाटर जिसे हमने मिक्सी म पेस्ट बना लिया बीज और छिलका निकाल कर एक छोड़ा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च एक बड़ा चम्मच कश्पिरी लाल मिर्च तीन बड़े चम्मच कुटावा लैसुन और अध्रक तो यहां पर मैंने 30 कलियां मोटी वाली करीब दो गांट ली थी दो गांट का तीन से चार लॉंग और थोड़ से हमको दालचीनी चीए दो पीस बिल्कुल छोटे तीन मीडियम साइस की प्याद चीए बारीक कटी भी बिल्कुल बारीक कटी और तीन हरी मिर्च चीए कच्ची तीखी नहीं लेनी है तीखी हो तो दो हरी मिर्च ले राई के दाने लेने एक छोड़ा चम्मच, जीरा लेना है, एक छोड़ा चम्मच, हल्दी, बिल्कुल छोड़ा चम्मच, धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच, गरम मसाला, एक छोड़ा चम्मच, सी सॉल्ट, स्वाद नुसार, और एक छोड़ा चम्मच, काला नमक. तो चलिए अब बनाना शूप करते हैं मस्त मसालेदार गाजन मतर की रेसेपी सर्दी में आप ए बार बार बना के खाएंगे जब मेरे तरीके से बनाएंगे गैस पे चला दी हमने सुन्दर और सुशिल वाली कराई कराई में जाएगा करी चार बड़े चमज तेल देखे थोड़ा सा ज्यादा लगने वाला है आप अपने इसाब से ले सकते हैं और बाकि टोईली टोईली करने वाले तो करते ही रहेंगे एक समय दलिया खाएं तभी आप यह चीज खा सकते हैं कि एक समय में पोहे खाता हूं सिरिफ कम मतलब बीना तेल वाले तेल गरब होने के साथ ही एक चोटा चमज राई के दाने और एक चोटा चमज चीरा तरता लेगने देते हैं अच्छे से पर उससे पहले क्या करते हैं इसमें जो हमने खड़े मसाली लिए दे वो भी डाल देते हैं अच्छे में यहां पर तीन मीडियम साइज की बारी कटिवी प्याज प्याज के साथ मी मी अदरक है इन बव्लार अद्रक मेरी प्याज के साथ मीम तो इन जालनेगे जेशन राट्रक jan दखालें , अब देखिए इसे क्या कर लेते है, हम इस्टार कर लेते हैं, WAW इसे Golden Brown करना है टाइम लगेगा Medium- getan blender इसे Golden Brown करना है तो इसको हम थोड़ी देर क्लिए छोड़ देते हैं, और गाजर का पानी किन ने थाए जब तक यह golden brown होगी जब तक गाजर का जो इदर पानी है अच्छे से निकल जाएगा गाजर को पकने में तोड़ा समय लगता और मटर को पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है अब यहां आ जाते हम और मिल्यम लोग फ्लेम पर इसे golden brown करना है हमें देखिए अच्छे से प्याच और लासुन golden brown हो गया है सीधा सिंपल जाएगे गाजर को और दो मिनिट इस गाजर को इसको हम मिलाएंगे इसके अब दर कहने का मतला है दो मिनिट मेडियम लो फ्लेम पर गाजर को हमें इसमें स्टर करना है तो लीजे दो से तीन मिनिट हो गया है कैस को कर देते हैं हाई फ्लेम पर और डाल देते हैं मटर अब हाई फ्लेम पर दो मिनिट मटर के साथ यह से चलाएगे कि यह लिए दो मिनिट चला लिया गैस कर देगे तिलकुल लोक लेंपर अब यहां पर इन्हें पकाने के लिए डालना पड़ेगा में जब से पहले आप स्वादन उसाल दे सकते हैं और काला नमक डाल देगे हम एक छोड़ा चमच यह देखिए इतना और लिला लेगा और देखिए एक चीज बता रूम है आपको इसकी दो बार प्रिपेशन होने वाली है मसाले दार चटपटी उंगिया चाचने वाली बनानी है तो मेरे तरीके से आपको बनानी पड़ेगी अब यहां हम एक छोड़ा चमच अल्दी डाल लेते हैं यह देखिए इतना मिला लेते हैं अब दो मिनिट इसे लोफ लिम पर दो से तीन मिनिट चला लेगे पूरे तीन मिनिट लोफ लिम पर चला लिया हमने अब डाल देखिए एक कप पानी देखिए अवाज बंद हो गई है अब ग्रीवी वाली हल्की सी ग्रीवी वाली में ज्यादा मझा आता है सूखी भी बना सकते हैं तो आप कॉमेंट करेंगे तो मैं सूखी वाली भी आपको बना के बताऊंगा आप इसे वीडियम लोफ लिम पर कर देखिए पूरे तीन से चार मिनट के लिए एक बार बीच में जरूर चेक करना है आपको और मेरे को भी पूरे तीन मिनट हटा लेते हैं ठकन गैस कर देते हैं हाई फ्लेम पर और हाई फ्लेम पर दो मिनट और चला लेते हैं इसे एक यह कितना सुंदर और सूशी लग़ी है हमारी रहसेटी अब देखी यहाँ पर जो में चीज है वह कज़र मतर को अहारीbuz ही रही पर गाजर को वह कर लेती है है जो Voley अए पर गाजर को हम चेक कर लेते हैं किखिनी गली है मैं इस तरीके से काटके देख ships हल्किसी कसर है और कल जाएगी दो मिनट के अंदर अलब शिक टाप हो जाएगा काम तो मिला लेते हैं यह लीजिए दो मिनट हाई फिल्म पर हमने चला लिया है कैस को कर देते बन इसको उठाते हम और इसे हम खाली कर देते हैं एक बर्तन में यह लीजिए यहाँ यह देखे हमने निकाल लिए अलग यह कड़ाई हमने साफ कर लिए और कैस ओन कर दिए जलने के आ लिए स्मेल सी तो बस दो छोटा चम्मर्च तेल डाल देंगे तेल को घरम होने देंगे एक बार सबसे पहले तीन हरी मिश टाल देंगे इस्टर देंगे डालेंगे एक छोटा जम माच चीदा डालेंगे टमाटर का पेस्ट दिए निला लेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च एक बड़ा चम्मच कश्मिरी लाल मिर्च एक छोटा चम्मच गरम मसाला और मिला लेंगे अब क्यास को कर देंगे हाई फ्लीम पर पबल आ गया देखिए तो पबल आ गए इसमें क्यास को कर देंगे लोग फ्लीम पर हंडेड एमिल पानी डाल लेंगे और एक बार और बबल आने देखिए इसमें देखिए अच्छे से बबल आ गए बढ़िया से फास क्लास अब इसमें डाल देखिए थो बड़ा सा 25 ग्राम बारी कटावरा धनिया यहाँ पर पहले एक बार डाल देते हैं दो बार डालना पड़ेगा हमको यह लिजे से मिला लेते हैं इसका जो फ्लेवर और टेस्ट हो हो एक नंबर आएगा यह लिजे मिला लिया अब ले यह क्राशाइज मटर डाल देते हैं कि मिला लेते हैं कि यह अमारी ग्रीवी वाली अभी बन करता है यार नहीं है डाट घैस अभी हाई फ्लेंपर है ढ्रेंआ को कर देते हम मेडियंग लू फ्लेंब पर और अशे से धक्कर रख लेते हैं पूरे पांच मिनट पीड़ी बार 5 मिन एक उत देन पर डो थीं बार ऐसी गाचर मटर की सबजी खाने के लिए कौन मना गड़ेगा यह देखें पर यह हल किसी मीठी होती है तो मैं आपको बुरूँगा इसमें लाल मिर्च तीक्षी वाली थोड़ी से आप ज्यादा कर देगी क्यों क्यों देखें मटर का सौत होता हो मिठा होता है गाजर का अल्री मिधा होता है बड़िया हमारी रैस्पी आलू गाजर की बनकर तयार है पस फूर्ड़ भारी कटावाहर दन्या और ढाल देंगे ये इसे हम खाकर करेंगे पराथे के साथ खाना और बटर में बने ले पराटा को साथ खाना बहुत मज़ाआने मला कैस को कर दो बंद रास्पी पसंदार तो वीडियो को लाइक कर दें आप जब भी बनाएं मेरे तरीके से तो बनाने के समय नहीं जब आपके बढ़िया बने यह चार-चार के लोग खाएं तो आकर मुशे कॉमेंट करें तो मैं आपके लिए ऐसी मसालेदाल चेक पटी शानदार वाली रेस्पी लजीज रेस्पी लाता रेता हूं तो मेरे चैनल पर और भी काभी रेस्पी उन्हें देखिए बनाईए खिलाईए और तारीफ पाईए क जो कोई जो मजा खिलाने का है वो खाने का नहीं है तो चलिए आज के इतना ही चलिए जो बनाएए उसे खाकर खत्म करते हैं